हेलो बच्चों, क्या हाल चाल। आज के लेक्चर के अंदर हम पढ़ने जा रहे हैं, हमारा जो प्यारा सा टॉपिक है नन्ना मुन्ना सा, वो है इंटर कन्वर्जन Of Temperature स्केल्स। ठीक है, तो ये आपका चैनल है Superior Plus प्यारा सा। सो इस पे हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 12 की फ़िज़िक्स को विद कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग। ये इन्होंने जो लिखा हुआ है यहाँ पे आप देख रहे हैं, अगर इसको देखेंगे तो दो चार अच्छे अल्फाज कहने का मुझे दिल कर रहा है कि उनको मैं कुछ कहूँ या नोबेल प्राइज़ इस बुक बनाने वाले को दूँ, क्योंकि बीच से बात छोड़ दी गई। और 15.1 इन्होंने क्या किया, फिगर 15.1 पे इन्होंने क्या किया, थर्मोमीटर को बाथ टब में डाला। और अगर हम 15.1 फिगर में जाएँ, ठीक है, ये इधर बाथ टब आपको नज़र आ रहा है, मुझे कतई तौर पर यहाँ पर बाथ टब नज़र नहीं आ रहा। ठीक है, कहाँ पे बाथ टब है और कहाँ पे सेम Temperature पे डाला हुआ है, कोई डेरिवेशन नहीं है, बनाने वाले ने सिर्फ छापा मारा है। अब ये कैसे तीनों चीज़ें बराबर आई हैं, मैं आपको मुंह से बता दूं तो मेरा पढ़ाने का क्या फ़ायदा। ठीक है, तो इसके लिए इसकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग करेंगे। तो मेरा नाम है Kartar Kumar, सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें वीडियो को, और चलते हैं अपने वीडियो लेक्चर की तरफ। तो इस लेक्चर को देख के आपको फ़ायदा क्या मिलेगा, ये हमारा पास पेपर का क्वेश्चन है। On Celsius scale two temperature differ by 30 degree, what is the difference on Fahrenheit scale. Fahrenheit scale पे कितना डिफरेंस होगा, अगर आप इसको हल कर सकते हो, उसका जवाब आ रहा है, तो इस लेक्चर को देखने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसको स्किप करके नेक्स्ट लेक्चर पे देख लो। अगर नहीं हल हो रहा तो आज के लेक्चर में ये तमाम सवाल आप हल कर पाओगे। बिफोर स्टार्टिंग द लेक्चर मैं बता दूं, क्लास 11 और 12 की हमारे ट्यूशन्स चल रहे हैं, जहां पे हम आपको assessments, weekly test, monthly test and university preparation करवा रहे होते हैं। हमारी एम डी कैट, ई कैट की बैचेस चल रही हैं, ठीक है, आप वहां पे आके ज्वाइन कर सकते हैं, ई कैट और एम डी कैट के पूरे कोर्सेज ले सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आगा खान में बच्चे जाते हैं, नस्ट में जाते हैं, जिक्की, लम्स लाहौर, आई बी ए कराची में हमारे एडमिशन जाते हैं। तो बहुत ही कम फ़ी आपको पूरी तैयारी करवाई जाएगी एंड इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। और अगर इस बुक के आपको फ्री में नोट्स चाहिए, फ्री में बिल्कुल कोई पैसे नहीं लेंगे इन नोट्स के, हम आपको ग्रुप में डालेंगे, सारा हमने नोट्स बनाए Scales of Temperature और ऊपर जो कुछ भी पढ़ा है फ्री में नोट्स हैं, आ जाओ व्हाट्सएप पर मैसेज कर लो, वहाँ पे आपको ग्रुप में ऐड कर देंगे, वहाँ पे आते रहते हैं ये नोट्स। टॉपिक है inter conversion of temperature scales, temperature scales की इंटर कन्वर्जन। हमारे पास ओवरऑल कितने हैं ये ओवरऑल आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, हमारे पास थ्री काइंड ऑफ, आप पढ़ते हुए आ रहे हैं, हमारे पास कितने काइंड Of Temperature स्केल्स हैं, हमारे पास तीन पढ़ते हुए आ रहे हैं हम। पहला आपका है Celsius, दूसरा Fahrenheit एंड तीसरा है Kelvin. तो इन तीनों में कितना फ़र्क है, कितना Centigrade कितने Kelvin के बराबर है, कितना Centigrade कितने क्या Fahrenheit के बराबर है। तो हम क्या करेंगे, हमने तीनों Temperature तो बना लिए, हम एक बाथ टब उठाते हैं, ये एक बाथ टब है जिसमें पानी भरा हुआ है पूरा, ठीक है। हमने इसके अंदर क्या किया, दो थर्मोमीटर्स डाल लिए, ये एक थर्मोमीटर एक, ये दूसरा थर्मोमीटर। इसके अंदर पूरा यहाँ तक पानी भरा हुआ है। हमने एक चीज़ मार्क मारी जहाँ पे ये आया, ये यहाँ पे था ज़ीरो डिग्री, यहाँ पे दोनों का क्या था, ये Fahrenheit का हमें पता है बत्तीस डिग्री होता है, ठीक है। ऊपर मारा हमने कितना, जहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर था सौ डिग्री, और यहाँ पे कितना मारा, यहाँ पे हमने मारा है दो सौ बारह डिग्री Fahrenheit. ये हमें पता है। हमें इन दोनों के बिटवीन इंटर कन्वर्जन चाहिए, ठीक है। इस बाथ टब का कुछ Temperature है जिसकी वजह से यहाँ पे इस जगह पे कुछ जो Temperature हुआ है इस थर्मोमीटर के अंदर, ये कौन सा है, Celsius, ये है Fahrenheit, ठीक है। यहाँ पे ये गर्म है, इसका कुछ ना कुछ इस, इस वाले जो बात का कुछ Temperature है वो है डिग्री Centigrade, इतना राइज होगा और ये इतना ही डिग्री Fahrenheit पहुंचा है। चूंकि दोनों थर्मोमीटर सेम मतलब मरकरी के बने हुए, दोनों एक जितने लेवल तक राइज हुए होंगे यहाँ यहाँ तक, दोनों का राइजिंग पॉइंट क्या है, सेम है। ये डिग्री Fahrenheit तक पहुंचा है, डिग्री Celsius तक पहुंचा, ठीक है। जीरो जीरो बत्तीस बत्तीस वही पॉइंट मार्क है। तो हमने यहाँ पे मार्क कर लिया यार ये डिग्री Celsius या डिग्री Fahrenheit है। अब इन दोनों के बिटवीन हमें रिलेशन बताना है कि यार ये क्या है, राइट। हम एक नाम देते हैं। So for the sake of simplicity हम ये इमेज लेके आए जैसे आपको समझने के अंदर आसानी हो, ठीक है। सो हो क्या रहा था चक्कर, हमें निकालना है रिलेशन। हम क्या करेंगे, हमें ये एक बात पता है, ये वाली ये वाला ये वाला डिस्टेंस सेम है, ये दोनों सेम बाथ टब के अंदर डले हुए हैं, राइट। और ये दोनों सेम बाथ टब के अंदर तो जो राइज होगा वो भी दोनों बराबर होगा। ये ये यहाँ पे डिग्री Centigrade राइज हुआ, यहाँ पे डिग्री Fahrenheit, ठीक है, राइज हुआ है। सो, यहाँ पे थोड़ी सी मिस्टेक है इस इमेज के अंदर, यू मस्ट नो कि यहाँ पर डिग्री Fahrenheit आपका राइज हुआ है, नॉट डिग्री Centigrade. और यहाँ पे दोनों का सेम लेवल है, okay, cut mark, just divisions का फ़र्क है। तो हमें रिलेशन निकालना है इसके बारे में, राइट। सिंपल, अगर हम इसके ये ए बी सी डी वाले को हटा दें जो इतनी लंबी मारी मारी हुई हमने, ठीक है, इसको अगर हटा दें अगर हम, तो आसानी थोड़ी हो जाएगी। सो ये चक्कर हो रहा था। तो for the sake of simplicity हम कुछ यहाँ पे कर रहे हैं कि जैसे आपको आसानी हो, इसको ए पॉइंट कह दो, ठीक है, इसको डिग्री Centigrade है बी, इसको सी कह दो, इसको डी कहा हुआ है आप लोगों ने, ठीक है।
अब है कि आपको ये बात पता है, ये यहाँ से लेके बी से लेके ए तक का और सी से लेके डी तक का डिस्टेंस सेम है, उसकी सौ डिवीजन है, उसकी डिवीजन का फर्क है, लेकिन मरकरी राइज सेम होगा। तो हम लिख सकते हैं ए से लेके बी तक की जो लाइन है ये डिस्टेंस बराबर है कहाँ, डी से लेके एफ तक का, ठीक है, ये बराबर है। इसको इक्वेशन वन कर दो आप। दूसरी चीज़ आपको ये पता है कि ये जो डिग्री Centigrade और डिग्री Fahrenheit, ये यहाँ का डिस्टेंस और यहाँ का डिस्टेंस दोनों का बराबर है। तो ये बात लिख लो, ए से लेकर डिग्री Fahrenheit तक का, A to degree degree C तक का डिस्टेंस बराबर है डी डी से लेकर डिग्री एफ तक का, ये डिस्टेंस बराबर है आप आपस में, ठीक है, ये वाला डिस्टेंस और ये वाला डिस्टेंस। तो एक, इसको इक्वेशन टू कर दो। चूंकि हमारे डिग्री सी और डिग्री एफ दूसरी मतलब इक्वेशन में, तो दूसरी को डिवाइड करेंगे पहली से। ऊपर वाले केस में आपको कहीं पे डिग्री एफ डिग्री सी नजर आ रहा है? नहीं, सेकंड में नजर आ रहा है। तो क्या करोगे यहाँ पे, डिवाइडिंग, क्यों कर रहे हो डिवाइड नीचे वाले को, एक्सप्लेन बता दिया, क्योंकि डिग्री सी और डिग्री एफ नीचे वाली में आ रही है यहाँ पर, जो कि हमें चाहिए, ऊपर वाली में कहीं पे भी अभी तक नहीं आया, इसलिए हम डिवाइडिंग टू बाय वन कर रहे हैं, डिवाइडिंग टू बाय वन, राइट। तो होगा क्या, ए डिग्री ए से लेकर डिग्री Centigrade तक का डिस्टेंस बराबर है डी से लेकर डिग्री Fahrenheit तक का डिस्टेंस। इन दोनों को जब डिवाइड करवा दिया, ए से लेके बी तक के डिस्टेंस तक और डिवाइड बाय डी से लेके एफ तक के डिस्टेंस को, अगर हम ए डिग्री, अगर इसके देखें ए से लेके डिग्री सी Centigrade तक कितना डिस्टेंस है, ये देखो डिग्री सी माइनस जीरो, ए कितना है जीरो। जैसे हम लाइन निकालते हैं ना, ए से लेके बी तक का डिस्टेंस बताओ, ए बी तक का, इन दोनों पॉइंट्स का, ए है ये बी है, तो क्या करो बी माइनस है। यही तरीक़ेकार आप लोग यहाँ पे अपनाओगे कि क्या करोगे, डिग्री सी माइनस ए, ए की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, तो इसको आप लिख सकते हो डिग्री सी माइनस ए बराबर है डिग्री एफ माइनस डी। तो यही हमारा जो डिस्टेंस होने वाला है ए से लेके बी तक का कितना है आपको पता होना चाहिए। डिवाइड में आप क्या करें, ए से लेके बी तक को आप लिख सकते हैं सिंपली बी माइनस ए, और इसको लिख सकते हैं आप, ये बराबर होगा आपके एफ माइनस डी, राइट। ये एफ माइनस डी, वो डिग्री एफ है, ये एफ है, ठीक है। सॉरी ये जो लाइन है ये सी तक की है, आई एम रियली सॉरी, यहाँ तक सी है, तो यहाँ पे एफ नहीं होगा, इधर डी और इधर सी होना चाहिए इधर, इट्स माई बैड, एंड मैं इसको चेंज कर रहा हूँ सी करने के लिए, जैसे आपको मुश्किलात ना हो। इधर ए सी हो गया और अपॉन के अंदर आपका और यहाँ पर सी हो जाएगा, ये ऊपर वाला चेंज नहीं किया, वो डिग्री एफ ही है, यहाँ पर नीचे अपॉन वाला सी बन रहा है, ठीक है, डी सी। तो ये डिग्री सी से लेके ए तक का डिफरेंस कितना है, डिग्री सी हम इसको लिख सकते हैं, इसको हम बराबर करके लिख सकते हैं। डिग्री सी कितना है आपको पता है, डिग्री सी डिग्री सी ही है। ए कितना है, ज़ीरो के बराबर, आप देख लो, जाके देख लो वहाँ पर। डिग्री एफ डिग्री एफ ही है। डी कितना है जाके देख लो, बत्तीस होगा, बत्तीस, ठीक है। और बी कितना है, बी हंड्रेड था, और ए कितना है जहाँ पे वाटर जो है फ्रीज होता है माइनस ज़ीरो। और एफ कितना है भाई, सॉरी एफ नहीं होगा, इधर सी होगा। सी कितना है मेरे भाई, सी कितना है, I said, जाओ गौर से देखो, सी आपके पास आएगा दो सौ बारह, दो सौ बारह, और डी कितना है बत्तीस होगा, दो सौ बारह माइनस बत्तीस, राइट। अब जब तुम इसको हल करोगे तुम्हारे पास एक ऐसी वीआईपी चीज़ बन के आएगी एंड जिससे तुम्हारे काम आसान हो जाएंगे। वो वीआईपी चीज़ क्या है, degree C minus zero degree C, ठीक है, degree C minus zero degree C होता है, डिवाइड बाय सौ, ये बराबर हो जाएगा किसके, डिग्री एफ माइनस बत्तीस, वही का वही, दो सौ बारह में से बत्तीस गए एक सौ अस्सी, डिवाइड बाय एक सौ अस्सी, ठीक है। अगर तुम इसको और हल करने की कोशिश करोगे तो यहाँ से क्या होगा, इसको तुम इससे डिवाइड करवाओगे तुम्हारे पास आएगा फाइव, ट्वेंटी के टेबल से इधर आएगा फाइव, इधर बनेगा नाइन, नाइन यहाँ पे डिवाइड करेगा, वहाँ पे जाके करेगा मल्टीप्लाई, ठीक है। तो nine upon five degree centigrade बराबर है किसके, डिग्री Fahrenheit माइनस बत्तीस। अब ये फाइव नाइन अपॉन फाइव यहाँ पर है, इसको वहाँ पे लेके जाओगे तुम लोग तो क्या हो जाएगा, डिग्री Centigrade बराबर है फाइव डिवाइड कर रहा है, वहाँ पे जाके मल्टीप्लाई करेगा, ये वाला जो फाइव है ये ऊपर चला जाएगा और नाइन इधर आ जाएगा नीचे। तो this will be what, five upon nine bracket open degree F minus बत्तीस। ये एक फार्मूला आपका निकल आया है। ये आपके पास फार्मूला है किसका, degree C to degree F, no degree F to degree C का है, ठीक है। ये क्या है आपका पास फार्मूला, ये प्यारा सा डिग्री एफ अगर आपके पास गिवन हो तो आप डिग्री सी में जा सकते हो, ये प्यारा फार्मूला बताएगा। इसी का एक और पार्ट जो है, ये वाला जो आपकी इक्वेशन है, एक और जवाब आपको निकाल के देगी प्यारा सा, जो कि हम अभी समझने वाले हैं। ये तो इसका एक फार्मूला हुआ, राइट, ये इसका एक है। इसका एक और भी निकलेगा जो कि आपको इसका अपोजिट करके देगा, वो क्या होगा, अभी इसको भी रिड्यूस करते हैं। माइनस बत्तीस है, वहाँ पे प्लस बत्तीस कर लो, ठीक है। ये माइनस बत्तीस है, वहाँ पे जाएगा, उधर चला जाएगा प्लस बत्तीस, तो ये फार्मूला आपका प्यारा सा बन जाएगा। वहाँ पे डिग्री एफ बच जाएगा, डिग्री एफ बराबर होगा किसके? Nine upon five degree centigrade plus बत्तीस के। और नाइन अपान फाइव को हम वन पॉइंट एट भी लिखते हैं, जो कि आपने बचपन में पढ़ा होगा, ठीक है। इसको 1.8 भी लिखते हैं, नाइन डिवाइड बाय फाइव करोगे तो 1.8 आएगा, जो बचपन में बत्तीस प्लस वन पॉइंट नाइन एट सी। तो ये एक और फार्मूला आपके पास बन चुका है प्यारा सा, और यहाँ पर आप ऐसे करोगे। ठीक है, दो फार्मूले हैं आपके पास जो कि आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये किसका फार्मूला है? डिग्री सी टू Centigrade में गिवन हो तो आप डिग्री Fahrenheit जा सकते हो। दो फार्मूले आपको मिल गए, यही है। और सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो आपके पास क्या है, इसी तरीक़ेकार से आपका निकलता है Kelvin स्केल का फार्मूला आता है एक और, किसका? Degree Kelvin to centigrade, centigrade और इसका जो आता है फार्मूला जिससे आप करते हो इसी तरीके कार से, पैटर्न से, जो कि आपने फर्स्ट टाइम में पढ़ा है, वो बहुत ज़्यादा सिंपल है। वो क्या है फार्मूला? वो फार्मूला है Kelvin बराबर है degree centigrade plus two seventy three, two seventy three point one six के, ये फार्मूला आता है। ये एक पार्ट ये है फार्मूले का। इसी तरीके से आप इसका दूसरा पार्ट भी डिड्यूस कर सकते हो, जो कि है डिग्री Centigrade बराबर है Kelvin minus two seventy three point one six के। ये इसका डिडक्शन है जो आप हल करते हो, जो निकल के आता है। ये कैसे आता है? नॉट जस्ट लाइक दिस, आपने ग्राफ को पीछे एक्सटेंड करना होता है और आपको मिलता है पानी का Temperature और इसका Temperature, डिवीजन एक्चुअल मिलती हैं, और Triple point of water का तो रिलेशन है। जस्ट लाइक आपने डिग्री Kelvin वाला बना लिया और उसको डाल दिया Temperature के अंदर, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता। ये इसका अलग तरीक़ेकार है और ये ग्राफ के सूरत से इसको पढ़ा जाता है, समझा जाता है। एंड वहाँ से ये हमारे पास डेरिवेशन आई है आज के लेक्चर की, जहाँ पर हमें ये कुछ Derivations आ गई हैं, कुछ हमें ये फार्मूलेज मिले हैं। अगर आपको ये ये वाली एक चीज़ याद है, अगर आपने ये चीज़ याद रख ली है, अगर आपने ये वाली चीज़ याद रख ली है और ये वाली चीज़ याद रख ली है, तो बराबर वाली आप इजीली डिड्यूस कर सकते हैं, आपको कोई और याद रखने की ज़रूरत नहीं है कतई तौर पर। अगर आप हमारी किताब मोहतरम की तरफ चली जाएँ तो टी Kelvin के अंदर Temperature है Kelvin के अंदर, तो आप 273 में ऐड करके जो Centigrade वो निकाल सकते हैं। कैसे आया है, और इधर boiling point minus freezing point, boiling point minus freezing point, ये कैसे इन्होंने निकाल लिया और दिमाग से बगैर किसी विदाउट एनी डेरिवेशन। भाई ऐसा वैसा कुछ नहीं होता, और इन्होंने बिला वजह की लंबी मारी, मतलब बिल्कुल बड़ा गर्क किया हुआ है, ऐसा वैसा कुछ नहीं होता, ये पागल बना रहे हैं आपको।
अब हमारे पास एक न्यूमेरिकल आ जाती है जो कि हम हल करने जा रहे हैं, वर्कड एग्जाम्पल 15.1। इसको हम इसी हमारे फार्मूले से हल करेंगे। अब हमारा जो फार्मूला था, हमारे पास गिवन Temperature कितना है, हमारा जो फार्मूला था हम इसको लिख लें। हमें किससे किस में जाना है, पहली बात तो ये पता होना चाहिए। हमें डिग्री Centigrade गिवन है, उससे हमें जाना है डिग्री Fahrenheit में। हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे, degree C to degree F वाला, ये फार्मूला हमें लगाना होगा, ठीक है। तो फार्मूला अगर आप लिख लो, अगर आपको याद है, degree C to degree F जाना है तो डिग्री एफ बराबर किसके है, 1.8 डिग्री Centigrade प्लस 32 के। ये हमारा जो है फार्मूला था और इसको आपने याद रखना है। तो इस फार्मूले को हम यूज़ करेंगे। तो डेटा आपको गिवन है ऑलरेडी, ठीक है, कितना है, तो सिंपल आप क्या करोगे, डिग्री एफ लिखोगे बराबर होगा 1.8 मल्टीप्लाई बाय 36। हमारे पास जो है ना, हमें ये लिखना पड़ेगा। अगर मेरा दिल होता मैं इसको 37 डिग्री Centigrade ले लेता, लेकिन जवाब गलत आ जाएगा। 8 डिग्री Centigrade, ठीक है। डिग्री Centigrade आपका कितना गिवन है, 36.88। तो डिग्री Centigrade ऑलरेडी गिवन है, तो आप 36.88 लिखोगे उसमें कितना है, और जो है आप इधर ब्रैकेट क्लोज करोगे प्लस 32 कर दोगे। जब आप इसको हल करोगे, ठीक है, 1.8 को मल्टीप्लाई करवाओगे, जब इसको आप रखोगे 1.8, जब आप इसको रखोगे 1.8 को मल्टीप्लाई करवाओगे 36.88 के साथ और बराबर करोगे प्लस तुम करोगे 32 इधर, तुम्हारे पास जो जवाब आएगा 98.384। जब तुम इसको हल करोगे कैलकुलेट के अंदर 98.384, 98.384 ये आपके पास डिग्री Fahrenheit के बराबर होगा जो आपका होगा। अगर 37 लिखते तो आपको ह्यूमन बॉडी Temperature 98.6 परफेक्ट मिलता। तो ये इसका जवाब है। आप इसे फार्मूला देखोगे किस में किस में जाना है, और अगर आपको एक फार्मूला याद है दूसरा निकाल सकते हो। जैसे अगर मुझे ये वाला फार्मूला याद है तो मैं degree Centigrade to degree Fahrenheit याद है तो degree Fahrenheit to degree Centigrade easily निकाल सकता हूँ। दोनों याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन for the sake of simplicity आपको इस फार्मूले को थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा। किस हिसाब से चेंज करना पड़ेगा कि एक चीज़ आप ऐड कर लें सिंपल सी, जो कि आपको अंडरस्टैंडिंग के लिए आसानी होगी। आप क्या करें, टी डिग्री Fahrenheit है तो टी एफ कर लें इसको हमारी बुक के हिसाब से, और ये बराबर है 1.8 टी डिग्री Centigrade में, सी बता रहा है Centigrade प्लस 32, और यहाँ पे डिग्री Fahrenheit आ जाएगा, ठीक है। अब ये क्या किया, ये वही चीज़ की है, लेकिन मैंने डायमेंशन लगानी थी डिग्री Fahrenheit की, यहाँ पे वो वाली चीज़ फीलिंग नहीं दे रही थी, बाल सेम है, कोई बड़ा फ़र्क नहीं है। मैंने क्या किया, डिग्री Fahrenheit की जगह टी एफ लगा दिया और डिग्री Fahrenheit वहाँ पे भेज दिया, सिंपल।
ये वही तो Temperature है, बात सेम है। जस्ट इसको अगर आप अंडरस्टैंड कर रहे हो तो मैंने किया क्या है कि जस्ट आपको रट्टा नहीं लगवाया, जस्ट मैंने आपको कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग दी, ये ऐसा है। लेकिन अदरवाइज ये जो आपने लिखा है ये this is not wrong, this is not wrong, ठीक है। तो ये डिग्री Fahrenheit के बराबर है भाई। Temperature कितना है टी एफ के अंदर कितना है 98.384 डिग्री Fahrenheit, सिंपल। इसको ऐसे करके लिख लो, बात सेम है आपकी। हमें जवाब से मतलब है and the way we are we get here मैंने आपको समझाया। दूसरी चीज़ ये आप ऐसे करके लिखो इस वाले को, दूसरा वाला है उसको भी इसी तरीके से चेंज करके लिख लो। जैसे ये जो डायमेंशन है डिग्री Fahrenheit की आपकी बुक वाले हिसाब से आती रहे, और जो स्कूल के अंदर जो असातिज़ा हैं और आपके जो आ, बाकी जगहों पे ट्यूशन वाले असातिज़ा हैं वो गुस्सा ना हो, क्योंकि वो इन बातों को समझेंगे नहीं जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। सो आप इस तरीक़ेकार को अपनी बुक के हिसाब से चलते रहें तो फ़ायदेमंद होंगे। और अगर यहाँ पे देखें तो डिग्री Fahrenheit ऊपर से कहीं से नहीं आ रहा, आपने जस्ट वैल्यूज़ निकाली और आखिर में डिग्री Fahrenheit लगा दिया। This is why आपने लगाया है, क्योंकि आपने इसको अंडरस्टैंड करवाने के लिए for the sake of dimension आपने डिग्री एफ लगा दिया कि जैसे वो चीज़ मेंशन हो। टी एफ क्या बता रहा है Temperature की, उस Temperature की एफ पर Fahrenheit पे क्या वैल्यू है। जस्ट टी एफ इज़ अ, जैसे हम डिग्री एफ लिख रहे थे ना, जैसे वो Temperature है particular, degree F is a particular temperature जो हम कह रहे थे। सो, हम डिग्री एफ को लेके चल रहे थे, तो आप टी डिग्री एफ को टी एफ भी लिख सकते हैं, temperature at that degree Fahrenheit, भाई इतना है। तो for the sake of dimensional आपकी सही आए एंड सामने वाले को अंडरस्टैंडिंग पता चले तो आप सिंपली डिग्री एफ लगा सकते हैं। इन्होंने इस आंसर को राउंड ऑफ किया हुआ है, 98.384 जो था उसको 98.4 भी लिख सकते हो आप। सो, ये आपका इस तरीके कार से हो रहा है। और आ, आप कॉन्सेप्चुअली अंडरस्टैंडिंग करने वाले हो तो इन छोटी छोटी बातों पे अटकोगे नहीं, लेकिन ये बात उनके लिए जो बच्चे अटक जाते हैं, समझते नहीं है बात को, तो मतलब उनके लिए मुश्किलात होती है, तो उसके लिए मैंने आसानी की वजह से इसको एक्सप्लेन करके लिखा है। तो अब हम बढ़ते हैं हमारे टारगेट क्वेश्चन की तरफ, जो हमारा आज का टारगेट क्वेश्चन था। ऑन Celsius स्केल दो Temperature डिफर करते हैं थर्टी डिग्री पर, तो डिफरेंस कितना होगा Fahrenheit स्केल पर। तो इसके लिए आपका थोड़ा सा वो फार्मूला आप रिवाइज करें, वो फार्मूला था क्या। तो आपको क्या गिवन है डेटा में, क्या गिवन है आपको डेटा में, आपको ये चीज़ गिवन है delta T in degree Celsius आपको जो गिवन है वो कितना है, थर्टी डिग्री Centigrade, दो टेम्परेचर्स के बिटवीन जो डिफरेंस है। अब आपका रिलेशन क्या था, जो हमारा जो सवाल था क्या था, ये था हमारे पास टी डिग्री Fahrenheit, हम क्या करें इसको टी इनिशियल कह रहे हैं, ठीक है। टी इनिशियल डिग्री Centigrade बराबर है टी इनिशियल डिग्री Fahrenheit के, ठीक है, माइनस बत्तीस अपॉन में फाइव था, वही फार्मूला है, हमने जस्ट उसको नाइन को वहीं रहने दिया और ये वहीं रहने दिया, ये वही फार्मूला है हमारा, ठीक है। यही ऐसा हमें टी फाइनल निकालना होगा, टी फाइनल जो Temperature है डिग्री Centigrade अपॉन फाइव, बराबर होगा T final degree Fahrenheit minus बत्तीस अपान नौ। अब ये हमें क्या था, हमने ऐसा क्यों करवाया? देखिए हमें डेल्टा टी गिवन है, हमें क्या है T F minus T I बराबर होता है डेल्टा टी के, चेंज इन Temperature. इसकी वजह से हमने दो इक्वेशनें बनाई हैं ऐसी, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, तो तुम क्या करो, अब इसको माइनस करवा दो, सब्ट्रैक्ट करवा दो। हमें क्यों चाहिए डेल्टा टी, हमें चाहिए जो गिवन है थर्टी डिग्री Centigrade, डेल्टा टी क्या होता है T F minus T I. तो दूसरी में से पहली को आप माइनस करवाओ, यानी ये दूसरी है टू में से माइनस करवाओ वन को। जब आप माइनस करवाओगे तो होगा क्या, T F degree centigrade minus T I degree centigrade, दोनों पर क्या है अपॉन में फाइव है, अपॉन में फाइव आ जाएगा सेम टू सेम, बराबर होगा आपके पास टी एफ डिग्री Fahrenheit, ठीक है, माइनस करवाना है ना, तो माइनस बत्तीस, ये ये आपके अपॉन नाइन, ये वही चल रहा है, इसको माइनस करवाओ तुम लोग, जो ऊपर वाला पार्ट है पार्ट वन, ये वाली जो चीज़ है इसमें से माइनस साइन लगा दिया, T I degree Fahrenheit, T I degree Fahrenheit upon nine minus बत्तीस, ठीक है। जब तुम इसको आगे फर्दरली और सॉल्व करने की कोशिश करोगे तो होगा क्या, तुम्हें एक सिंपल सी चीज़ मिलेगी, ये ये वही की वही क्या है, ये क्या है डेल्टा टी है, T F minus T I क्या होता है delta T, delta T degree centigrade, ये उसके बराबर होता है, अपॉन में फाइव का फाइव, ये बराबर किसके होगा, किसके होगा मेरे जान बराबर, ये ये आप जब इसको सॉल्व करोगे तो होगा क्या, समझाता हूं मैं आपको। ये लिखो तुम लोग टी एफ डिग्री Fahrenheit, ये माइनस इधर आएगा, माइनस का टी आई डिग्री Fahrenheit, ठीक है, ये माइनस बत्तीस माइनस बत्तीस माइनस माइनस प्लस बत्तीस प्लस बत्तीस माइनस प्लस बत्तीस कैंसिल हो जाएगा, खाली ये बचेगा T F degree Fahrenheit minus T I degree Fahrenheit, delta T हो जाएगा डिग्री Fahrenheit के अंदर, चेंज इन डिग्री Fahrenheit हो जाएगा ये बराबर, ठीक है। तो ये किसके बराबर होगा, डेल्टा टी बराबर होगा डिग्री Fahrenheit के अंदर अपॉन में नाइन, ठीक है। हमें सवाल के अंदर गिवन क्या था, इसकी वैल्यू गिवन है, डेल्टा टी कितना है थर्टी डिग्री का, ये पुट कर दो, put delta T degree centigrade में इज इक्वल टू थर्टी, तो होगा क्या, जब पुट करोगे थर्टी अपॉन फाइव, वहां पे डिवाइड में नाइन है, मल्टीप्लाई बाय नाइन बराबर हो जाएगा डेल्टा टी डिग्री Fahrenheit के, ठीक है। तो जब तुम इसको वन इधर छः, सिक्स नाइन फिफ्टी फोर, change in temperature in degree Fahrenheit कितना होगा फिफ्टी फोर, ठीक है, 54 चेंज होगा मेरे भाई, ये आंसर है इसका। शॉर्ट ट्रिक इसको हल करने की क्या है, पेपर्स में इतनी लंबी मारोगे नहीं, I am इसके लिए क्या करोगे, तुम्हें अगर ये आना चाहिए, मैंने तुम्हें फार्मूला बताया था डिग्री Fahrenheit किसके बराबर है, 1.8 डिग्री Centigrade प्लस 32, ठीक है। शॉर्टकट के लिए क्या करोगे, ये आगे डिग्री एफ है तो ये पहला है, ये एफ वन है, एफ टू निकालोगे तुम डिग्री एफ, ठीक है, टू निकालोगे 1.8 डिग्री Centigrade टू प्लस बत्तीस, T two minus T one जब करोगे तुम, इधर सी टू है इधर सी वन है, तो तुम्हारे ये दोनों फैक्टर कैंसिल हो जाएंगे। F two minus F one कितना होगा, F two minus F one होगा डेल्टा डिग्री एफ बराबर हो जाएगा किसके, 1.8 डेल्टा डिग्री सी के। डेल्टा डिग्री एफ के अंदर चेंज इन एफ कितना होगा, 1.8 मल्टीप्लाई और डेल्टा डिग्री Centigrade 30 गिवन था, 30 को 1.8 से जब तुम लोग मल्टीप्लाई करवाओगे मेरी जान, आंसर आएगा 54 डिग्री Fahrenheit का चेंज आया डेल्टा एफ। तो इसको ऐसे करना भी पॉसिबल है। क्या करना है तुम्हें, ये Temperature है T T one right now at this time, और ये Temperature है टी टू, ठीक है, ओ सॉरी, ये तुम्हारी कंडीशन है, सेट ऑफ कंडीशन इनिशियल है, इनिशियल सेट ऑफ कंडीशन है, ये फाइनल है। फाइनल में से इनिशियल माइनस करोगे तुम्हें ये फार्मूला मिल जाएगा, इसमें वैल्यूज पुट करो तुम्हें आंसर आ जाएगा चेंज कितना आया है। ये शॉर्टकट तरीका था, इसमें क्या है तुम लोगों को शॉर्टकट मिल गया। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, तब तक के लिए खुदा हाफिज़। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, एम डी के डी के की रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, हमारी ऑनलाइन ट्यूशन चल रही है वो ज्वाइन कर लें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, टीचर्स के साथ भी शेयर करें जैसे वो भी सीखें, को समझे, और कोई मेरी मिस्टेक्स हो वो भी मुझे बताएं। खुदा हाफिज़।